लास्ट वीडियो में हमने सीखा था कि एक Gathered tulle skirt कैसे बनाएंगे, जिसका वीडियो मैं ऊपर इंफॉर्मेशन कार्ड में आपको दे रही हूँ इन केस आपने ना देखा हो तो। ट्यूल that is net का फैब्रिक से हम काफ़ी सारे स्टाइल के स्कर्ट्स बना सकते हैं, ड्रेसेस भी बना सकते हैं। इस वीडियो में हम Circle Skirts के डिफरेंट कंसेप्ट्स सीखेंगे जिसमें हम ट्यूल फैब्रिक यूज़ कर सकते हैं। मेजरली तीन टाइप की Circle Skirts होती हैं। फुल, जिसका घेरा पूरा होगा, हाफ, ऑब्वियसली जिसका घेरा फुल वाले से आधा होगा, एंड क्वार्टर, जिसका घेरा हाफ वाले Circle Skirt से भी आधा होगा क्वार्टर। इन डायग्राम्स में जो येलो कलर है वो मेंशन किया है कि हम इतना ही फैब्रिक यूज़ कर रहे हैं। सपोज फुल Circle Skirt के येलो पार्ट को देखें तो पूरा का पूरा सर्कल यूज़ कर रहे हैं, उसे जब हम बीच में से फोल्ड कर देंगे तो स्कर्ट का फ्रंट एंड बैक आ जाएगा। हाफ पे देखें तो येलो पार्ट ही यूज़ कर रहे हैं, येलो पार्ट को जब हम बीच में से फोल्ड कर देंगे तो स्कर्ट का फ्रंट एंड बैक आ जाएगा। वाइट पार्ट यूज़ नहीं करेंगे। ऐसा ही क्वार्टर में वाइट पार्ट हम यूज़ नहीं कर रहे हैं, हम उतना ही फैब्रिक कट कर रहे हैं जो येलो पार्ट में मेंशन्ड है। जब उसे फोल्ड करेंगे तो काफ़ी छोटे घेरे वाली Circle Skirt बन जाएगी, जिसे हम कहेंगे quarter Circle Skirt. Circle Skirt बनाने के लिए दो चीज़ें आपको चाहिए। फर्स्ट, वेस्ट का मेजरमेंट, कमर का मेजरमेंट। दूसरा, रेडियस। रेडियस क्या है नेक्स्ट डायग्राम में मैं आपको समझा देती हूँ। सपोज आपको फुल Circle Skirt बनानी है तो उसके लिए रेडियस निकालना है, तो वेस्ट, अपना वेस्ट मेजरमेंट को जब आप 6.28 से डिवाइड करेंगे वो आपका रेडियस आ जाएगा। ऐसे ही हाफ Circle Skirt के लिए जब आप वेस्ट, अपने वेस्ट मेजरमेंट को 2 से मल्टीप्लाई करेंगे और फिर डिवाइड करेंगे 6.28 से, तो वो हाफ Circle Skirt का मेजरमेंट आ जाएगा। एंड ऐसे ही क्वार्टर Circle Skirt का भी ये फॉर्मूला है, इससे आप रेडियस अपना निकाल सकते हैं। फर्दर इन द वीडियो एक मेजरमेंट लेके मैं आपको दिखाऊंगी और मैं आपको बता दूंगी कि रेडियस यहाँ पे कैसे मेजर करते हैं। I am taking 8 metres of tulle, 8 metre net fabric ले रही हूँ मैं यहाँ पे। इसके अलावा मैं ले रही हूँ तकरीबन 2.5 मीटर का लाइनिंग। लाइनिंग मैं यहाँ ले रही हूँ फरमाइश फैब्रिक, थोड़ा सा इसमें शाइन होता है, आप चाहें तो सैंटून टाइप या साटन कोई भी फैब्रिक अपनी इच्छा का ले सकते हैं। फैब्रिक को मैंने डबल फोल्ड कर दिया है।
इस साइड पे मेरा फोल्ड है फैब्रिक पे और दूसरी साइड मेरा ओपन एंड है फैब्रिक का। और मैंने थोड़ा सा फैब्रिक वेस्ट बेल्ट के लिए छोड़ दिया है side. If you can see, मैंने फैब्रिक को फोल्ड किया है तकरीबन 41-42 इंचेस पे, क्योंकि मेरे फैब्रिक की विड्थ भी 42 इंचेस है। I am trying my best कि मैं इसको एक स्क्वायर सा फॉर्म दे सकूँ, इससे वेस्टेज कम रहेगा मेरे फैब्रिक में। अब मैंने एक पार्ट उठा के डायगोनल साइड पे दूसरी तरफ रख दिया है एक ट्रायंगल फॉर्म करने के लिए। 15 इंचेस पे मार्किंग कर रही हूँ क्योंकि इसके बाद बचा हुआ 25-26 इंचेस मैं स्कर्ट की लेंथ में डालना चाहती हूँ। I know 15 inches radius usual skirt measurement के लिए बहुत ज़्यादा है, बट मैं एक्चुअल वाला रेडियस अपनी वेस्ट से निकाला हुआ नहीं यहाँ पे डालना चाहती because मुझे ज़्यादा से ज़्यादा गैदर्ड लुक चाहिए। सो, मेरे लिए जितना रेडियस डीप जाएगा उतना ही मेरे लिए अच्छा है। अगर मुझे स्कर्ट की लेंथ 20 चाहिए होती तो मैं ये 15 इंचेस का रेडियस और बढ़ा के ज़्यादा कर सकती थी, because वो जो कर्व बनेगा वेस्ट का वो बहुत बड़ा बनेगा और उस सारे को मैं अपने वेस्ट बेल्ट में गैदर कर दूंगी। इसके बाद मैं जाऊंगी हेम लाइन की तरफ, वहाँ से मैं बचा हुआ जितना मेजरमेंट है 25-26 इंचेस मेरे केस में, इंच टेप आगे बढ़ाते हुए मैं 26 इंचेस का एक कर्व बनाऊंगी और इस फैब्रिक को मैं कट कर लूँगी। अब अपने लाइनिंग से ही हमने नेट फैब्रिक कट करना है। मैंने नेट फैब्रिक को 3 फोल्ड्स में रखा है और उसके ऊपर मैंने अपना लाइनिंग का फैब्रिक जो काटा था वो रखा है। यहाँ पे मैंने 8 मीटर्स फैब्रिक के फोल्ड बनाए हैं और अपना फोल्ड लाइनिंग का नेट के फोल्ड के साथ रखा है। ये वाला ओपन एंड है वो मैंने बाहर की तरफ जाने दिया। इसके अलावा थोड़ा सा मार्जिन मैंने इस तरफ छोड़ दिया because net मुझे लंबी लेंथ चाहिए, लाइनिंग से थोड़ी सी लंबी। अब इसे हम कट करके दिखाते हैं कि ये कैसा लगेगा। ये हो गए 3 क्वार्टर Circle skirts. आप चाहें तो हाफ Circle skirts भी काट सकते हैं, आप चाहें तो फुल Circle Skirt भी काट सकते हैं। This is totally your call. आप अपना Circle Skirt को कैसा लुक देना चाहते हैं। आप चाहें तो 5-7 हाफ Circle skirts काट लिए, उन सबको कलियों की तरह जोड़ लिया और नेट फैब्रिक पे उनको गैदर्स बना के स्टिच कर दिया। आप चाहें तो 2-3 फुल Circle skirts काट सकते हैं, इवन उसको आप लेयर वाला लुक दे सकते हैं कि सबसे नीचे लाइनिंग, उसके ऊपर एक नेट आ गया, उसके ऊपर दूसरा नेट आ गया, उस पर तीसरा नेट आ गया। So this is totally your call कि आप अपनी Circle Skirt को कैसा लुक देना चाहते हैं।
मैंने तो अपने Circle Skirt से ये लुक अचीव करने की कोशिश की है। एक लेयर ऑफ लाइनिंग, उसके ऊपर दो layer of full circle skirts net में मैंने काटी हैं और उसको गैदर्स दे के मैंने वेस्ट बैंड के साथ जोड़ दिया है। अब अगर इस वाले डिज़ाइन की बात करें तो ऑब्वियसली दोनों टीयर्स में लेंथ का डिफरेंस है। अब अगर हम गैदर्स बहुत ज़्यादा डालना चाह रहे हैं तो obviously one single circle skirt से काम नहीं होगा, मल्टीपल Circle Skirts को कलियों की तरह साथ में जोड़ना पड़ेगा और फिर उसमें गैदर्स डलेंगे मैक्सिमम फुलनेस अचीव करने के लिए। सो ये आपका डिसीजन रहेगा कि आपको कितनी Circle Skirts साथ में जोड़ के फुलनेस अचीव करनी है अपनी स्कर्ट में। इस वाले डिज़ाइन के लिए प्रीवियस वीडियो मैं ऑलरेडी अपलोड कर चुकी हूँ जिसमें गैदर वाला लुक आता है बिना Circle Skirt काटे, बट बहुत सारे लोग कहते हैं it's very difficult to make a lot of gathers. तो इस डिज़ाइन को सिंप्लीफाई करने के लिए फर्स्ट लेयर हम Circle Skirt की काट सकते हैं एंड सेकेंड लेयर हम स्ट्रेट काट सकते हैं। ये चीज़ समझने के लिए आप मेरा प्रीवियस वीडियो ज़रूर देखिएगा, उसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में भी दे दूँगी। Now this last design that I am sharing is super fancy. इसमें आप बहुत सारे टाइप के लहंगा भी बना सकते हैं, क्रॉप टॉप स्कर्ट का लुक भी दे सकते हैं। इसमें obviously different length of circle skirts को यूज़ किया गया है। इसके अलावा ज़्यादा से ज़्यादा गैदर वाला लुक अचीव करने के लिए हर टीयर के अंदर मल्टीपल Circle Skirts एक साथ जोड़े हैं और उसके बाद गैदर्स बनाए हैं। आई एम प्रिटी श्योर अब तक आप ये Circle Skirts का कंसेप्ट तो सीख गए होंगे, बट अगर आपको फिर भी लगता है कि मैं ये वाला टीयर्ड स्कर्ट का एक वीडियो आपके लिए बनाऊँ, then please comment below. Before I show you the finished look of my tulle circle skirt, मैं आपको बताना चाहूँगी मेरा एक इंस्टाग्राम अकाउंट भी है, आप मुझे वहाँ फॉलो कर सकते हैं फॉर एनी फैशन इंस्पिरेशन। अगर आपके पास कोई DIY रिक्वेस्ट भी है तो भी आप मेरे साथ इंस्टाग्राम पे शेयर कीजिए। I really want to engage with my audience now, build a community for sewing addicts, for fashion lovers. उसके लिए I really need your support. आप मुझे इंस्टाग्राम पे फॉलो कीजिए, मेरे चैनल पे सब्सक्राइब कीजिए। Please do share my content. Now let's see how this skirt looks. मैंने इससे पहले भी काफ़ी सारे फैशन DIY and transformation videos भी अपलोड किए हैं। You can check them out as well.
Thanks for watching.